नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel पे। कॉलेज की परीक्षाओं पर एक और काफ़ी बड़ा फैसला आ चुका है। जितने भी छात्रों के एग्जाम हो रहे हैं या हो चुके हैं उनके लिए नया अपडेट आ चुका है। नया फॉर्मूला तैयार किया गया है first year, second year, third year के छात्रों के लिए। जितने भी छात्र BA कर रहे हैं या B.SC कर रहे हैं या B.Com कर रहे हैं, आप सभी लोगों के लिए एक नया काफ़ी बड़ा बदलाव यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है। लेटेस्ट अपडेट के अनुसार अब एग्ज़ाम को ऑनलाइन माध्यम और आप सभी लोगों के प्रश्न पत्र में एमसीक्यू यानी कि बहुविकल्पी जो प्रश्न होते हैं उनकी संख्या बढ़ाने को लेकर एक काफ़ी गंभीर चर्चा की जा रही है और ये काफ़ी बड़ा फैसला रिजल्ट को लेकर भी आ रहा है। इस बार इस बार जो है रिजल्ट तैयार करने में काफ़ी बड़े परिवर्तन होंगे, होने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं आपको पूरी खबर। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें। तो एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है, आपको बता दें कई यूनिवर्सिटियों की जो परीक्षाएँ हैं वो निरस्त हो चुकी हैं, कई छात्रों के जो प्रैक्टिकल हैं वो भी छूट चुके हैं। लेटेस्ट अपडेट के अनुसार यहाँ पे जो अपडेट आ रही है वो जो उसके अनुसार बताए जा रहे हैं, अगर आप लोगों के प्रैक्टिकल की परीक्षाएँ छूट रही हैं तो वो दोस्तों एग्जाम के अंत में जो है कंडक्ट कराई जा सकती हैं। वहीं बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को बता दें, यहाँ पे जितने भी छात्र छात्राओं के एग्ज़ाम लगे हुए हैं सभी के एग्ज़ाम अब 5 मार्च से पहले पहले लगभग संपन्न हो जाएंगे। 1 मई से आप सभी का लेटेस्ट अपडेट के अनुसार नया सत्र जो है, नया सत्र दोस्तों ये शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में ये लगभग क्लियर हो चुका है कि 5 मार्च से पहले पहले आपकी परीक्षाएं कंप्लीट हो जाएंगी। वहीं एक काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट इस बार आप सभी के एग्ज़ाम पैटर्न पर आ रहा है। आपको बता दें अगले सत्र में यानी कि नए सत्र में अब एक और नया पैटर्न लागू करने की यहाँ पे एक सोच विचार की जा रही है। लेटेस्ट अपडेट के अनुसार नए पैटर्न में आप लोगों को काफ़ी कुछ जो इस बार कमी कमियां पाई गई उन सभी को सुधारने की कोशिश की जाएगी। लेटेस्ट अपडेट के अनुसार इस बार एमसीक्यू क्वेश्चनों की संख्या जो है वो बढ़ाई जा सकती है, जिसमें आप लोगों को कम टाइम लगेगा पेपर को सॉल्व करने में। वहीं बात करें तो यहाँ पे इस बार एग्ज़ाम को ऑनलाइन माध्यम में रखाने का एक काफ़ी बड़ा प्रस्ताव रखा जा चुका है। बात करें यहाँ पे आप सभी के रिजल्ट की जो अपडेट आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा है रिजल्ट भी आप लोगों का अब मार्च से पहले पहले देखने को, मार्च के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आप लोगों का जो जैसे ही पेपर कंप्लीट होता है, 5 मार्च तक आपका पेपर कंप्लीट होने के बाद आप लोगों का लास्ट मार्च तक यानी कि 28 मार्च तक आपका रिजल्ट भी ऑफिशियल साइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। और काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है नए सत्र के लिए जो आपका कार्यक्रम होगा वो दोस्तों 1 मई से अप्रैल के बीच में आप लोगों का शुरू कर दिया जाएगा। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। जितने भी छात्र हैं आपको बता दें इस बार कोरोना के चलते काफ़ी सारी दुविधाएँ आ रही थी कि एग्ज़ाम इस बार क्या रद्द होंगे, ठीक है। आपको बता दें ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कोरोना हालांकि था बाहरी देशों में था लेकिन भारत में नहीं फैल पाया, जिसके कारण इस बार आप सभी लोगों के काफ़ी कुछ चेंजमेंट भी देखने को मिले हैं। जैसा कि आपको पता होगा इस बार प्रैक्टिकल भी हुए और साथ ही साथ मिड टर्म परीक्षाएं भी इस बार कंडक्ट हुई थी, जिसके नंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे फाइनल एग्जाम्स में। और साथ ही साथ इस बार आप लोगों को सत्तर सत्तर नंबर का पेपर देखने को मिला, जो कि मिलता था 100 नंबर का, और इस बार पेपर की अवधि भी 3 घंटे के बजाय 2 घंटे की गई। तो काफ़ी बड़े बड़े चेंजमेंट इस बार देखने को मिले, लेकिन छात्रों को यहाँ पे टाइम कम दिया गया, पेपर उतना ही बड़ा लेंथी आया, ऐसा छात्रों का कहना है, जिसके कारण कुछ जो खामियाँ हैं उनको अगले साल जो है दूर हो सकती हैं। अगले साल जो है आप लोगों का एमसीक्यू क्वेश्चनों की संख्या भी बढ़ाई जा सकती है। काफ़ी बड़ी खबर B A B S C B Com M M S C M Com first year second year third year के छात्रों के लिए सामने निकल के आती हुई आगे इससे रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुँचाई जाती रहेगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को जरूर शेयर करें अधिक से अधिक छात्रों के पास और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को।